नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9. स्वागत है आपका आपके पसंदीदा साप्ताहिक कार्यक्रम इकोनॉमिकम में। अर्थात की नई किश्त के साथ मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी आ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से चर्चा शुरू करें उससे पहले आपको बताते हैं आज अर्थात का विषय क्या है, लेकिन उससे भी पहले जानिए कि आज कौन-कौन से पड़ाव इस कार्यक्रम में होंगे। तो अर्थात, अर्थात के बाद सवाल जवाब, दो महत्वपूर्ण सवाल आए हैं जिनके जवाब हम आपको देंगे। फिर इनकम की बात होगी और चलते चलते कोई किताब या वेब सीरीज पर चर्चा अंशुमान जी से करेंगे। आज का जो विषय है अर्थात का, वो विषय थोड़ा चौंकाने वाला है। आप इसको सुन के थोड़े हैरान भी हो सकते हैं। ये विषय है रूस से जुड़ा। दरअसल हुआ ये कि आईएमएफ ने बताया कि 2023 में रूस ने तेज विकास दर हासिल की, 2024 में भी ये सिलसिला जारी रहेगा। अब आप ये चौंक गए होंगे कि इतने लंबे युद्ध, प्रतिबंधों, प्रतिबंधों की बाढ़, रूबल की बर्बादी, सब कुछ तो हो गया रूस में, फिर ये कैसे हुआ कि रूस तेज विकास दर हासिल कर रहा है? आज के इकोनॉमिकम में दरअसल हम यही समझेंगे कि ऐसा हुआ क्यों, ऐसा कौन सा संयोग बना, ऐसी क्या वजह रही कि जिसकी वजह से ये करिश्मा हो गया। लेकिन शुरुआत अंशुमान जी इतिहास की किसी पुरानी घटना के साथ करते हैं जो ये बताती है कि युद्ध पहले भी बदलाव लाए हैं। बड़ा अनोखा किस्सा है, बड़ा ही अलग तरीके का किस्सा है, मुझे भी पहली बार ये जानकारी पता चली। आप भी सुनिए सर, क्या किस्सा है ये?
इकोनॉमिका में आपका स्वागत है। <clears throat> रूस को लेकर अभी ताज़े आंकड़े आना शुरू हुए अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों के, तो पूरी दुनिया में दुनिया एकदम चौंक गई, क्योंकि युद्ध से प्रभावित दो साल से युद्ध लड़ रहा है एक देश, तमाम प्रतिबंध वाला देश कैसे आर्थिक विकास दर हासिल कर सकता है, और ऐसी आर्थिक विकास दर जो यूरोप से भी अच्छी हो। क्या हुआ, लेकिन इसको जानने के लिए हम थोड़ा पहले और पीछे चलते हैं यूरोप के इतिहास में 19वीं सदी की शुरुआत में 1815 में, जहाँ से हमें पता चलेगा कि दुनिया की जो सबसे वीभत्स कार्रवाई है, युद्ध जो दुनिया का सबसे भयानक क्राइम है, अपराध है, उसका अपना एक अर्थशास्त्र भी है। और यही, यही विद्रूपता है युद्ध की कि इसका अपना अर्थशास्त्र भी उतना ही मजबूत है जितना मजबूत इसकी रणनीति या इससे इसके, आ, इसके बाकी आयाम है। हुआ यह कि 1815 में बेल्जियम की ज़मीन पर अंततः ब्रिटेन और फ्रांस के लंबे युद्ध की समाप्ति हुई वाटरलू में, जो आपको पता है। इनको नेपोलियन वार कहा जाता था। नेपोलियन ने लंबी लड़ाई लड़ी थी फ्रांस आ, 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 की तरफ से ब्रिटेन से, और ब्रिटेन और फ्रांस के बीच युद्ध का एक लंबा इतिहास रहा। उसमें काफ़ी कत्लो गारत हुई, काफ़ी खून खच्चर हुआ, काफ़ी लोग मारे गए। हुआ ये, ये कि जब ये युद्ध खत्म हुआ तो ब्रिटेन के लोगों को नए दांत मिले। अब आप चौंकेंगे कि युद्ध से दांतों का क्या रिश्ता है युद्ध खत्म होने से। उस वक्त तक ब्रिटेन में ओरल केयर की कोई व्यवस्था नहीं थी, दांतों का ध्यान रखने की कोई व्यवस्था नहीं थी, <clears throat> दांत साफ करने की के, की, के उपकरणों का, टूथपेस्ट का, मंजन का, अच्छी व्यवस्थाओं का आविष्कार नहीं हुआ था। <clears throat> भोजन की व्यवस्थाओं के कारण दांत जल्दी खराब हो जाते थे।
सड़े दांत बदलने के लिए नए दांतों की ज़रूरत होती थी। वहाँ बहुत सारे लोग महीनों तक, साल साल भर भर तक नए दांतों का इंतज़ार करते रहते थे और बहुत से लोग तो बगैर दांत के मर जाते थे क्योंकि उनको नए दांत नहीं मिलते थे लगाने के लिए। डेंटिस्ट तो थे, डेंटिस्ट नए दांत लगा सकते थे, पर दांतों की ज़रूरत थी। आर्टिफिशियल दांत बनाने की तो कोई तकनीक नहीं थी आ, थी जो अब आपको मिलता है कि आपको आर्टिफिशियल दांत बने हुए मिल जाते हैं। तो <clears throat> दांतों की सप्लाई की जाती थी मरे हुए लोगों से, जो लोग मर जाते थे उनके दांतों से नए दांत लगाए जाते थे। हुआ ये कि जैसे ही ये युद्ध खत्म हुआ बेल्जियम में, वैसे ही मरे हुए जो फौजी थे थे उनकी बत्तीसियाँ उखाड़ कर उन्हें ब्रिटेन में सप्लाई किया गया और बहुत बड़ी संख्या में वो बत्तीसियाँ उनके डेंचर उखाड़े गए और उनको निकाल के के ब्रिटेन भेजा गया। और ब्रिटेन में वर्षों से, महीनों से इंतज़ार कर रहे लोगों को नए दांत मिले और उन्होंने नए दांत लगाए और फिर उसके बाद उन्हें ले जाकर दुनिया को दिखाया, उनकी मुस्कानें वहाँ दिखाई दी। आ, इन्हें आ, इन्हें ब्रिटेन के इतिहास में वाटरलू टीथ के नाम से दर्ज किया जाता है। तो बहुत सारे लोग उस दौर में 1815 से 1820-25 के दौरान कार्यक्रमों में जब किसी से मिलते थे और मुस्कराते थे तो बताते थे कि मेरे वाटरलू टीथ लगे हुए हैं, ये वाटरलू के युद्ध के मैदान से आए हुए दांत हैं। ठीक इसी तरह से वाटरलू के मैदान में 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 इतना इतना बड़ा विनाश हुआ था, इतने इतने लोग मरे थे और घोड़े मरे थे कि जानवर मारे गए थे कि उनकी हड्डियाँ अलग अलग तरीके से से पैक करके और निकाल कर यॉर्कशायर के खेतों में भेजी गई और उसके बाद उनका इस्तेमाल कैल्शियम के कारण खाद के तौर पर खेतों में किया गया और यॉर्कशायर के खेतों से जो अनाज निकला उसे ब्रिटेन के लोगों ने खाया। आपको एक किस्सा सुनकर बड़ा वीभत्स सा किस्सा लगा होगा, बड़ा अजीब सा है और युद्धों का अर्थशास्त्र इतना ही वीभत्स है। आ, आ, लेकिन आप इस बात से भी इनकार नहीं करेंगे, कोई इनकार नहीं करेगा कि दुनिया में सभ्यताओं का विकास भी युद्धों के बीच में, शवों के बीच में, में कत्ल और के कत्ल और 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 सामूहिक हत्याओं के बीच में हुआ है। दरअसल अगर आप युद्ध के इस इस हिस्से को, जो कि युद्ध का सबसे भयानक हिस्सा है, उसे एक कुछ क्षण के लिए किनारे छोड़ दें तो युद्ध लोकतंत्र के आने तक, औद्योगिक क्रांति के होने तक, फैक्ट्रियाँ लगने तक, लोगों को काम रोजगार और तमाम सर्विसेज के आविष्कार होने से पहले तक और शांति की ज़रूरत महसूस होने तक युद्ध ही दुनिया की सबसे बड़ी संगठित आर्थिक गतिविधि थी। युद्धों का युद्ध ही दुनिया में सबसे बड़ा इकोनॉमिक बिजनेस थे, सबसे बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी थे। भारत के राजे महाराजे साल साल भर जंग लड़ते थे, उस जंग के लिए साजो सामान बनाया जाता था, लोगों को उसी जंग में रोजगार मिलता था, फौजियों के तौर पर लोग काम करते थे, उसी से उनको पगार मिलती थी, उन्हीं जिस पगार होती थी उसी के खर्चे से उस राज्य की अर्थव्यवस्थाएं चलती रहती थी।
राजा एक जंग जीत कर आता था, हार जाता था तो उसका सारा सामान दूसरे राजा के पास हो जाता था, फिर वो दूसरे जंग, दूसरी जंग लड़ने की तैयारी कर ले लगता था। जीत कर आता था तो वो उस जहाँ से जीता हुआ तो होता था उसका उसका इस्तेमाल करके वो और बड़ी फौज और बड़ी सेना तैयार करता था। इसी जंग की पूरी व्यवस्था के आसपास रोजगार भी चलता था, उत्पादन भी चलता था, बाजार भी चलता था। खेतों में अगर अनाज उगाया जाता था तो भी फौजियों को सबसे पहले दिया जाता था। ये व्यवस्थाएं अगर आप इतिहास के थोड़े बहुत भी अध्ययन में रहे होंगे तो आपको ऐसे तमाम कहानी और किस्से पता होंगे। युद्ध सबसे बड़ा खर्च भी था किसी राज्य के लिए, सरकारों के लिए सबसे बड़ा खर्च था, क्योंकि युद्ध का मतलब विनाश, जो गया वो खत्म ही होने होने के लिए गया। तो जब <clears throat> आधुनिक हथियार बने तब और इससे पहले भी युद्ध पर राज्य राज्यों के खजाने से सबसे बड़ा हिस्सा खर्च किया जाता था। इतना पैसा कभी भी राज्य सरकारें या राज्य या महाराजे उस दौर के अपनी जनता के भले पर नहीं खर्च करते थे जितना पैसा वो युद्धों पर खर्च करते थे, क्योंकि वो मुख्य गतिविधि थी। इसलिए अगर आप इतिहास देखें तो चाहे वो टैक्सेशन हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी का बनाना हुआ हो, चाहे बॉन्ड्स का आविष्कार हो, चाहे एविएशन का आविष्कार हो, चाहे एंटीबायोटिक का आविष्कार हो, चाहे राडार हो या इंटरनेट हो या अनआर्म्ड व्हीकल हो, आज तक का जितने भी दुनिया के बड़े आविष्कार हुए हैं जिन्होंने दुनिया को बदला है, उनकी जड़ें कहीं ना कहीं युद्ध से या सैन्य तकनीकों में बनी हुई हैं। अगर आप Money9 का, का सुपर ऐप आपके पास है जो होना चाहिए, तो आप इस तरीके के तमाम किस्से किस्सों के सिक्के में सुनते रहें, जहां हम आपको अलग अलग तरह से बताते रहें कि बॉन्ड का आविष्कार कैसे हुआ, किस युद्ध के कारण हुआ। पहले विश्व युद्ध ने अमेरिका को को बड़ा फायदा पहुंचाया। पहले विश्व युद्ध के दौरान दौरान पहला विश्व युद्ध लड़ा गया यूरोप की ज़मीन पर, पर फायदा हुआ अमेरिका की खेती को। अमेरिका की खेती का काया पलट हो गया, पूरी दुनिया में अनाज की मांग बढ़ी। अमेरिका ने अपनी खेती में तकनीकी निवेश किया और अमेरिका की खेती आधुनिक हो गई और अमेरिका के किसानों का जीवन बदल गया। दूसरे विश्व युद्ध में, दूसरा विश्व युद्ध भी अमेरिका से दूर यूरोप की ज़मीन पर लड़ा गया। दूसरे विश्व युद्ध ने अमेरिका में औद्योगिक क्रांति करा दी। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जो औद्योगिक उत्पादन हुआ और जो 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 सामान जो साजो सामान जो हथियार बने, उसने अमेरिका की पूरी इंडस्ट्रियल तस्वीर ही बदल दी। और उसके बाद फिर अमेरिका ने खेती और उद्योग में कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। तो इन दो युद्धों ने अमेरिका की अर्थव्यवस्था को बनाने में बड़ा योगदान किया। और इसका दूसरा पहलू यह है कि दुनिया के सबसे विनाशक युद्ध थे, सबसे ज़्यादा लोग इसमें मारे गए, सबसे ज़्यादा लोग तबाह हुए। ठीक इसी तरह कोल्ड वार के दौर में, में शीत युद्ध के दौर में सोवियत रूस का पूरा विख्यात उद्योग बना। स्टालिन के दौर से लेकर उसके बाद तक आज सोवियत रूस जिस, आज रूस जिस ताकत के दम पर दो साल से युद्ध लड़ रहा है, वो उसी दौर की व्यवस्थाएं हैं। तब युद्ध की आशंका में सारा विज्ञान, सारी तकनीक, सारा बम, सैटेलाइट्स, मिसाइल्स, ये सब उसी तरह से बना <coughs> से बनाए गए। ये सिर्फ बदलाव कैसे आया कि 50 सालों में जब दो बार भयानक कत्लो-गारत हुई, एक ही सदी में हमने दो बड़े युद्ध देख लिए और दिखाई दिया कि इतनी तबाही हुई, तब दुनिया को समझ में आया कि शांति और विकास से रिश्ता ज़्यादा बेहतर है और शांत रहकर सही सहअस्तित्व के साथ भी विकास किया जा सकता है, लोगों को रोजगार दी जाती। जंग से तौबा की गई।
दूसरे विश्व युद्ध के बाद लोगों की ज़िंदगी को बेहतर करने करने के साथ अर्थव्यवस्था में मांग बढ़ाने, औद्योगिक उत्पादन करने, ज़िंदगी की सुविधाएँ बढ़ाने, सामान्य लोगों की खपत बढ़ाने, उन्हें ज़्यादा पैसा देकर खपत बढ़ाने के सिद्धांत बने। और युद्ध जो कि सबसे बड़ी आर्थिक उत्पादन गतिविधि थी वो बंद की गई और और दूसरी उत्पादन गतिविधियां शुरू हुई। अब आप कल्पना करिए उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस के आसपास दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ और इसके बाद अचानक दुनिया के देशों को शांति का मतलब समझ में आया, दोस्त बने, साथ साथ कारोबार हुआ और अगले 40 साल के भीतर ही ग्लोबलाइजेशन हो गया। वो युद्ध, वो देश जो कभी आज उससे 20 साल पहले, 25 साल पहले एक दूसरे को मरने मारने पे उतारू थे, उन्होंने आपस में ट्रेड के समझौते कर लिए, एक दूसरे जगह से कारोबार करने लगे, सामान शुरू हुआ और पूरी दुनिया देखते देखते पचासी साठ साल में, में सत्तर साल में ग्लोबल विलेज में, में बदल गई। ये सब इसलिए आपको बता रहे हैं या याद कर रहे हैं इस समय क्योंकि रूस की खबर हमारी नज़रों के सामने से गुजरी। काफ़ी सनसनीखेज खबर थी रूस की। 2023 में रूस ने सारे जी सेवन देशों से ज़्यादा तेज विकास दर हासिल की, यानी पूरा जी सेवन जो बड़े देश हैं उनकी विकास दर एक तरफ और रूस की विकास दर एक तरफ। आईएमएफ ने यह भी कहा कि 2024 में भी रूस की आर्थिक विकास दर तेज रहेगी, जबकि जर्मनी, ब्रिटेन मंदी में चले जाएंगे। <clears throat> अब आपको तो हैरत होगी कि युद्ध का मारा जंग करने वाला वाला रूस, उसमें इतनी तेज विकास दर कहाँ से आई, ये करिश्मा कैसे हुआ, क्योंकि दुनिया तो युद्धों के अर्थशास्त्र से बाहर निकल आई थी। तो हुआ क्या, आइए हम इसी को समझने की कोशिश करते हैं।
रूस यूक्रेन युद्ध से केवल रूस यूक्रेन परेशान नहीं थे, पूरी दुनिया परेशान थी। आप देखिए यूरोप परेशान था, अमेरिका परेशान था, तभी वो प्रतिबंध लगाए गए, महंगाई आई, कच्चे तेल की महंगाई फूटी। फिर रूस कैसे टिका, रूस कैसे बचा रहा?
रूस टिका ही नहीं रहा, रूस बढ़ता रहा। आ, ये आ, जब फरवरी में आंकड़े आए हमारे सामने तो उन आंकड़ों से पता चला कि आ, 2023 में आईएमएफ ने रूस की विकास दर का अनुमान एक दशमलव एक फीसदी से बढ़ाकर दो दशमलव छः फीसदी कर दिया, यानी 2023 में जहां अर्थव्यवस्था की विकास दर घटनी थी वो बढ़ गई। यूरोप में अगर आप बाकी देशों को देखें तो जर्मनी और ब्रिटेन तो मंदी में धंस गए हैं, फ्रांस भी लड़खड़ा रहा है और रूस की पूरी विकास दर यूरोपीय समुदाय से ज़्यादा है, यूरोपियन यूनियन की आर्थिक विकास दर से भी ज़्यादा रूस की विकास दर। ये चार्ट आपके सामने है जो रूस की विकास दर का हमें दिखाई देता है। 2022 में जब युद्ध शुरू हुआ तब रूस की अर्थव्यवस्था दो दशमलव एक फीसदी के कॉन्ट्रैक्शन में चली गई और इसके बाद इसमें बढ़ोतरी आई तीन दशमलव छः फीसदी की और अब दो दशमलव तीन फीसदी की विकास दर 2024 में दिखाई देती है। दो साल में से रूस में हो क्या रहा है आप और गहराई से समझिए तो आपको समझ में आएगा, तब आपको ये ये आंकड़ा काफ़ी चौंकाने वाला लगेगा। 2002 साल से रू, रूस पर हर तरीके के प्रतिबंध लगे हैं। करीब 260 बिलियन यूरो के आसपास की संपत्तियां जब्त हो गई जो रूस की पूरी दुनिया में थी। रूस का एयर स्पेस दो साल से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के लिए बंद है, यानी कोई कारोबारी उड़ान रूस के ऊपर से नहीं जाती, ना रूस से आती जाती है। है। आ, तेल की को की कीमत दुनिया के बाजार में भले ही अस्सी नब्बे डॉलर पर बैरल पर हो, रूस के ऊपर साठ डॉलर पर बैरल की शर्त है, इससे आधा महंगी कीमत पर वो तेल नहीं बेच सकता।
रूस का रूबल दुनिया की सबसे कमज़ोर और ख़राब मुद्रा है। इसके बाद भी रूस की अर्थव्यवस्था डूब नहीं गई, जबकि रूस को डूब जाना चाहिए था इसी ऐसी परिस्थिति में। आईएमएफ ने यह कहा था कि रूस की आर्थिक विकास दर युद्ध से पहले की स्थिति में, जब यूक्रेन पर हमला हुआ था, किया था रूस ने, उससे पहले की स्थिति में कम से कम सात फीसदी कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी, सात फीसदी से ज़्यादा गिर जाएगी। लेकिन हुआ उल्टा, रूस की आर्थिक विकास दर यूरोप में सबसे ज़्यादा तेज हो गई। अब सबसे बड़ा सवाल ये कि करिश्मा हुआ कैसे?
हुआ कैसे? यही मेरा अगला सवाल था कि ठीक है, ये तो इतना सब कुछ हुआ, उसके बाद भी रूस बढ़ रहा है, तो ये करिश्मा हुआ कैसे फिर?
कई सारे तथ्य एक साथ हैं, कुछ बड़े और कुछ छोटे तथ्य, एक एक करके हम समझते हैं कि कैसे युद्ध की अर्थव्यवस्था में रूस ने अपने आप को खड़ा रखा और ये चौंकाने वाली बात क्यों है। रूस का केंद्रीय बैंक इसमें सबसे महत्वपूर्ण था। रूस का केंद्रीय बैंक, चूंकि रूस बड़ा देश था, उसका उसके पास एक स्वतंत्र केंद्रीय बैंक था, वो बेहद मजबूती से खड़ा रहा। उसने महंगाई रोकने के लिए ब्याज दरों को रिकॉर्ड सोलह फीसदी पे बढ़ा दिया। सोलह परसेंट की इंटरेस्ट रेट है रूस में इस समय। इसके बेहद खराब असर युद्ध के बाद होंगे, जो हम आगे आपको बताएंगे। लेकिन रूस ने अपने यहाँ महंगाई रोकने के लिए ब्याज दरों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी कर दी। महंगाई सात फीसदी तक ऊंची है, लेकिन फिलहाल महंगाई को रोक लिया गया और इस इस व्यवस्था से केंद्रीय बैंक ने वार इकोनॉमी को बहुत बहुत एफिशिएंटली, बहुत सक्षमता के साथ मैनेज किया और युद्ध रूस रूस का, का युद्ध का अभियान जारी रहा। रूस ने क्या किया कि युद्ध शुरू होते ही पूंजी को देश से बाहर जाने पर रोक लगा दी। कोई भी पूंजी लेकर बाहर नहीं जा सकता था, जिससे पूंजी देश में रही और रूबल टूटा तो, पर रूबल खत्म नहीं हुआ। रूबल को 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 थोड़ा बहुत मजबूत रखने में रूस की रूस की सरकार को मदद मिली। रूस की तेल कंपनियों ने प्रतिबंधों से बचने का रास्ता निकाल लिया। हम आपको बराबर बताते रहें, डार्क फ्लीट के जरिए रूस का तेल चोरी से पूरी दुनिया में बिकता रहा। भारत ने खरीदा, चीन ने खरीदा, दुनिया के देशों में जाता रहा और अब जाकर <clears throat> एक साल बाद दुनिया के के देशों को ये पता चला, तब उन्होंने नए सिरे के प्रतिबंध लगाए। तो रूस के लिए साठ डॉलर की कैप थी, पर रूस के बंदरगाहों से तेल निकलता था और डार्क फ्लीट्स के जरिए पूरी दुनिया में बेचा जाता था। इसका रेवेन्यू रूस को मिलना शुरू हुआ। दूसरी तरफ रूस को जिन चीज़ों के आयात की ज़रूरत थी, क्योंकि आयात भी बंद था, रूस तो अंतर्राष्ट्रीय पेमेंट सिस्टम से भी बाहर हो गया था, तो आयात की ज़रूरत थी, उसको तीन देशों ने दिया, टर्की, चीन, सर्बिया और थोड़ा बहुत सामान भारत से मिलता रहा। तो रूस की जो ज़रूरतें थीं अपने अपने अपनी अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए ज़रूरी चीज़ों की, उसकी आपूर्ति के रास्ते भी खुले बने रहे।
लेकिन सर ये तो सब सामान्य चीज़ें हैं ना कि जो बेच रहे थे वो बेचते रहे, जो आना था वो आता रहा, महंगाई बढ़ी तो ब्याज दरें बढ़ा दी, इसमें कुछ नया तो था नहीं। असली वजह क्या थी इसके फिर बढ़ने की?
<coughs> सबसे बड़ी बात की जो रूसी की, जिसको हम जंगी विकास दर कहते हैं या युद्ध की विकास दर कहते हैं, वो ये है। और इसकी दो बड़ी वजहें हैं, एक रणनीतिक है और दूसरी आर्थिक है।
अमेरिका को हमेशा युद्धों से लाभ क्यों होता, हमने आपको उदाहरण के लिए बताया था। उसकी बड़ी वजह है कि दुनिया के बड़े युद्ध अमेरिका की ज़मीन से बाहर हुए, अमेरिका की ज़मीन पर नहीं हुए। पहला और दूसरा विश्व युद्ध भी अमेरिका की ज़मीन से बाहर हुआ। अमेरिका उस युद्ध में में सप्लायर की भूमिका में तो रहा, अमेरिका ने उस युद्ध से उठी हुई मांग का लाभ तो उठाया उठाया, लेकिन उस युद्ध के नुकसान अमेरिका की ज़मीन पर नहीं आए। रूस ने ये ऐसी जंग लड़ी जो रूस की ज़मीन पर नहीं लड़ी जा रही, यूक्रेन की ज़मीन पर लड़ी जा रही। तो पूरी जंग जब यूक्रेन की ज़मीन पर है तो इसका सबसे बड़ा नुकसान यूक्रेन को उठाना पड़ रहा है। रूस ने इस जंग को अपनी ज़मीन से दूर धकेल दिया क्योंकि वो यूक्रेन पर कब्जा करना चाहता है। रणनीतिक रूप से युद्ध में ये लाभ की की रणनीति होती है। दूसरी बात, 2022 में यानी युद्ध की शुरुआती साल में रूस की अर्थव्यवस्था 1.2 परसेंट के आसपास सिकुड़ गई थी, दो फीसदी के आसपास के आंकड़े आए थे। लेकिन उसी साल यूक्रेन की इकोनॉमी में 29 परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन आया था। यानी चूंकि जमीन युद्ध यूक्रेन की जमीन पर हो रहा था तो यूक्रेन की अर्थव्यवस्था में गिरावट आई माइनस ट्वेंटी नाइन परसेंट की और रूस की अर्थव्यवस्था में गिरावट आई माइनस टू परसेंट की। ये वजह थी रणनीतिक तौर पर युद्ध के को को यूक्रेन की जमीन पर लड़े जाने की। इससे जो इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान था रूस में वो सीमित रहा। आ, सारा सारा विध्वंस या विनाश यूक्रेन के इलाके में हुआ। जंग सबसे खर्चीला शौक है और जंग में, युद्ध में दुनिया के देश बर्बाद हो जाते हैं, पर रूस इसलिए नहीं बर्बाद हुआ कि युद्ध में जाने से पहले तक रूस दुनिया की आठवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी और युद्ध के लिए जितने साजो सामान की ज़रूरत थी वो तो रूस का मुख्य कारोबार है, मुख्य ट्रेड है, क्योंकि रूस दुनिया के सबसे बड़े हथियार निर्यातकों में है। अभी भारत तो अभी रिपोर्ट आई स्वीडन के इंस्टीट्यूट की जो बताती है कि भारत सबसे बड़ा इंपोर्टर है, रूस अभी भी इस दौरान भी सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बना हुआ है। तो हथियार बनाने का कच्चा माल घरेलू था, हथियार बनाने की तकनीकें सब घरेलू थी, क्योंकि वो तो पूरी दुनिया के लिए हथियार बनाता था, भारत को भी हथियार बना के बेचता था। सारी धातुएं भीतर उपलब्ध थी, नेचुरल गैस और ऑयल भीतर उपलब्ध था। इसलिए दो साल से जंग जारी है, रूस बर्बाद नहीं हुआ क्योंकि उसे किसी से हथियार नहीं खरीदने थे, सारे हथियार उसे अपने देश में बनाने थे। लेकिन <clears throat> इसके अलावा भी, भी कुछ और महत्वपूर्ण कारण थे जिनका इस्तेमाल रूस ने इस जंग को सफलतापूर्वक जारी रखने में किया है, और वो युद्ध की एक खास अर्थव्यवस्था है जो रूस में बनकर तैयार हुई है।
तो आप ये कह रहे हैं कि युद्ध की वजह से रूस में अर्थव्यवस्था बनकर तैयार हुई है। तो दूसरी तरफ से अगर इसको समझें तो क्या अब रूस में युद्ध रुक गया तो रूस डूब जाएगा?
हाँ, और अब जो रूस की युद्ध की अर्थव्यवस्था है, है उसी ने रूस की की वार मशीन ने रूस को चला रखा है, क्योंकि और तो कोई आर्थिक विकास या कारोबार नहीं है। चूंकि हमने बताया आपको कि युद्ध दुनिया की सबसे संगठित आर्थिक गतिविधि है, दुनिया की अर्थव्यवस्थाएं इससे लाभ उठाती थी, यही युद्ध रूस को बचाने के काम आ रहा है।
रूस ने कच्चे तेल के निर्यात पर पाबंदी लगने से पहले बाजार में तेजी का फायदा उठा लिया था, बहुत सारा फंड दुनिया से ट्रांसफर कर लिया था, गोल्ड ट्रांसफर कर लिया था, तैयारियाँ युद्ध की पहले से चल रही थी। केंद्रीय बैंक ने दबा कर रूबलों की छपाई की और रूबल की छपाई करके सरकार ने सारा पैसा वार इकोनॉमी में झोंक दिया, जैसा कि पुराने जमाने में भी होता था। शुभम, पहले के युद्धों में भी उन्नीसवीं सदी और अठारहवीं सदी के आसपास भी जो राजा राजा महाराजा युद्ध करते थे वो भी अपने खजाने का अधिकांश हिस्सा वार इकोनॉमी को बनाने में लगा देते थे। लगभग ठीक वैसा ही काम रूस ने किया। आंकड़े बताते हैं कि रूस के बजट का चालीस परसेंट हिस्सा, रूस के पूरे बजट का चालीस परसेंट हिस्सा सिर्फ इस युद्ध पर जा रहा है जो यूक्रेन के साथ लड़ रहा है। बीते एक बीते साल 2023 के अंत तक का आंकड़ा हमारे पास है। रूस का सैन्य खर्च, रूस का मिलिट्री स्पेंड, रूस का रूस का जो वार स्पेंड है वो जीडीपी के परसेंट में, उसके अपने जीडीपी के, के, के रेशियो में 10 परसेंट से ऊपर पहुंच गया है। इसके अलावा बहुत सारी सब्सिडीज और दूसरे खर्च भी बढ़ाए गए हैं। अब रूस एक ऐसी युद्ध मशीन में बदल गया है जो मशीन, जिस मशीन का चलते रहना अर्थव्यवस्था को चलाते रखने के लिए जरूरी है, क्योंकि प्रतिबंध है और कोई तो ट्रेड है नहीं। दुनिया की जो बड़ी कंपनियां निवेश करती थी वो अपना सामान समेट कर बाहर चली गई, दुनिया का बाजार उपलब्ध नहीं है और अब ये वार मशीन ही रूस को फिनांस कर रही है। और रूस ने पिछले दो साल में अपनी पूरी अर्थव्यवस्था का पहिया घुमाने के लिए इस युद्ध का इस्तेमाल किया है, है इस युद्ध के खर्च का इस्तेमाल किया है। इसे ऐसे समझ सकते हैं कि रूस की बजट से पैसा जाता है फैक्ट्री में हथियार बनने के लिए, उन हथियार बनाने वाली फैक्ट्री में, में के लिए स्टील खदानों से निकल कर आती है, हथियार बनाए जाते हैं, कर्मचारी उसमें काम करते हैं, उनको उससे तनख्वाह मिलती है और उससे अर्थव्यवस्था में डिमांड जनरेट होती है। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान रशिया में और जर्मनी की पूरी इकोनॉमी लगभग इसी तरह से चल रही थी। जर्मनी में हिटलर ने इसी तरीके की अर्थव्यवस्था बनाई थी जो वार इकोनॉमी को फिनांस कर सकती थी। लेकिन यहाँ चिंता यह है कि जो जंग जारी रखकर मांग बढ़ाने का दुष्चक्र है बड़ा घातक है, लंबे समय तक नहीं चलाया जा सकता। दो साल चल गया और एक साल चल जाएगा। जैसे ही युद्ध रुकेगा, खत्म होगा, रूस की अर्थव्यवस्था ढह जाएगी। क्योंकि उसकी वजह यह है कि <clears throat> रूस के पास एक टूटी हुई करेंसी होगी, महंगाई सबसे बड़ा बड़ा रिस्क होगा रूस में, क्योंकि जिसे अभी फिलहाल कृत्रिम रूप से, से रोका रोक रोक कर रखा गया है ब्याज दरें बढ़ाने के बाद, पर 16 परसेंट की ब्याज दर पर दुनिया की कोई अर्थव्यवस्था ग्रो नहीं कर सकती। जैसे ही अर्थव्यवस्था में युद्ध रुकेगा और नए निवेश की जरूरत होगी, ब्याज दरों को घटाना पड़ेगा, तभी डिमांड आएगी। और इसके बाद जो रूबल छापकर युद्ध को पूंजी दी गई है वो महंगाई चरम पर होगी और पूंजी की लागत तब तक खासी ऊंची हो चुकी होगी। हमें याद रखना पड़ेगा कि रूस के हर दुनिया के हर देश की अर्थव्यवस्था की अपनी कुछ समस्याएं होती हैं, बुनियादी ऐतिहासिक समस्याएं होती हैं, और महंगाई रूस की सबसे पुरानी और ख़राब समस्या है। 1990 और और 1988 में रूस को भयानक महंगाई का सामना करना पड़ा। उन्नीस सौ अट्ठानवे में, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ अट्ठानवे में, 2008 में फिर एक बार महंगाई आई और अब अर्थव्यवस्था का यह हाल बता रहा है कि युद्ध का खेल महंगा पड़ेगा। ये चार्ट हम दोबारा देखते हैं क्योंकि इसकी रोशनी में हमें समझ में आएगा कि रूस की अर्थव्यवस्था की स्थिति क्या है। रूस दुनिया का हो जी सेवन देशों का देश है, दुनिया की आठवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, पर रूस दुनिया की का एक इकलौता देश है जहाँ पर आर्थिक असमानता पूरी दुनिया में सबसे आधा है, ब्राज़ील और इंडिया से भी सबसे आधा है। रूस में अमीर और गरीब के बीच की खाई सबसे बड़ी है। और अंततः जब ये युद्ध की धुंध छटेगी, वास्तविक सूचनाएं आना, आ, आना आ, सामने आएंगी तो हमें पता चलेगा कि रूस की इकोनॉमिक इनइक्वलिटी अपने और अधिक चरम स्तर तक बढ़ चुकी होगी। लेकिन बीस उन्नीसवीं सदी के युद्धों के बीसवीं सदी में दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद कुछ छोटे मोटे युद्ध हमने दुनिया में देखे। पिछले सौ एक सालों में, पिछले पचहत्तर सौ सालों में वार इकोनॉमी से किसी देश में ग्रोथ के आने का ये पहला हाथ, पहला और सबसे सबसे ताज़ा उदाहरण है। तो इसलिए हमें लगा कि हम इकोनॉमिकम में आपसे इस पर विस्तार से बात करें कि अर्थव्यवस्था का ये भी एक महत्वपूर्ण पहलू है। बड़ा वीभत्स है, डरावना है जंग जंग का, लेकिन अर्थव्यवस्था तो अर्थव्यवस्था है, वो युद्ध से भी बढ़ती है और विकास से भी बढ़ती है।
विकास से भी बढ़ती है, बिल्कुल। और ये एक बिल्कुल नया नज़रिया है, नया दृष्टिकोण है कि देखिए एक देश जो युद्ध जिसने किया, जिसकी ज़मीन पर नहीं लड़ा जा रहा है, जिसके ज़मीन पर लड़ा जा रहा है वो तो है ही परेशान, जिसकी ज़मीन पर नहीं लड़ा जा रहा है वो कैसे इस युद्ध से ही कमाई कर रहा है, उसकी अर्थव्यवस्था इसी से बढ़ रही है। और ये आदत इस स्थिति तक पहुंच गई कि अंशुमान जी का कहना अब जब युद्ध रुका तो अर्थव्यवस्था ढह जाएगी, तो अब आपको युद्ध जारी इसलिए रखना है कि आप बढ़ते रहें। आगे बढ़ते हैं आपके सवाल जवाबों की बारी। सर, पहला सवाल राजेश गुप्ता जी का है, वो पूछ रहे हैं ये जो पूरा पेटीएम का आ, सागा हुआ इसमें क्या सेबी और पेटीएम के वरिष्ठ अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए?
निश्चित तौर पर होनी चाहिए। पेटीएम पर तो खैर दो बार जुर्माने लगे, आरबीआई ने जुर्माना लगाया और अभी तो <clears throat> भारत सरकार की तरफ से मनी लॉन्ड्रिंग के रूप में कार्रवाई में जुर्माना लगाया गया। अब अगर जांच होगी और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की जाएगी तो सेबी और पेटीएम के अधिकारियों पर भी जिम्मेदारी तय की जानी चाहिए, क्योंकि इस मामले में कई सारे नियमों का उल्लंघन हुआ जो नियामकों की निगाह के नीचे हुआ है।
अगला सवाल हर्ष का है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, मेरी भी रुचि है सर इस सवाल में। वो कह रहे हैं कि दुनिया भर में अब क्रिप्टो की स्वीकार्यता बढ़ रही है, भारत अब इस पर क्या रुख लेगा?
दुनिया भर के में केवल अमेरिका एक ऐसा देश है जिसने अपने क्रिप्टो में में एक्सचेंज ट्रेडेड फंड की इजाज़त दी और देखिए बिटकॉइन का दुनिया में क्या स्थिति हो गई, बढ़ना शुरू हो गया। अभी बड़ी दुविधा है कि अमेरिका जो अभी तक क्रिप्टो के मामले में अपने आप को पीछे रखा रखे हुए था, उसने एक एक कदम आगे बढ़कर अपने आप को क्रिप्टो की अर्थव्यवस्था में शामिल कर लिया, या या क्रिप्टो करेंसी की का अगर आप क्रिप्टो को माने तो उसको एक एसेट का दर्जा दे दिया, इसे ट्रेड किया जा सकता है। भारत सरकार पिछले तीन साल से दुविधा में है, वो ये नहीं बता पा रही कि कानून बनेगा कि नहीं बनेगा। भारत में क्रिप्टो के कारोबार को एक एक रास्ते से वैध कर दिया गया और उस पर टैक्स लगा दिया गया जो कि गैम्बलिंग के बराबर है। दूसरी तरफ भारतीय रिजर्व बैंक कहता है कि ये पूंजी है। अभी भी फिलहाल भारत के किसी भी रेगुलेटर से इनफॉर्मली या फॉर्मली हम लोग पूछने की कोशिश करते हैं, बैंकरों से, सरकार के मंत्रियों से, अधिकारियों से, कोई ये नहीं कह पा रहा है कि क्रिप्टो को लेकर कानूनी परिस्थिति क्या बनने वाली है। लेकिन ये दुविधा लंबे समय तक बना बना रहना ठीक नहीं है, क्योंकि फिर वापस वही दौर लौट रहा है जब लोग भारत के तो एक्सचेंजेस नहीं लेकिन बाहरी एक्सचेंजों के जरिए क्रिप्टो में दोबारा निवेश शुरू करेंगे और फिर उसके बाद उन्हें उसमें नुकसान होगा।
अगला पड़ाव, इनकम की बात क्या है खास सर?
इनकम की बात में आ, आप को, आ, को हम इस बार Money9 के ऐप में कुछ और खास चीज़ों के बारे में बताएंगे। और Money9 का ऐप आप, आपने अगर डाउनलोड नहीं किया तो उसे डाउनलोड करिए कि उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो शायद आपको यूट्यूब के इसके के हम के माध्यम से हम आपको उपलब्ध नहीं करा सकते। वास्तविक तौर पर आप अपने बारे में जो भी वित्तीय फैसले लेना चाहते हैं उसके बारे में जो जानकारी आपको चाहिए, जो सवाल आपको पूछने की ज़रूरत है, जिस तरीके की सूचनाओं की आपको ज़रूरत है, और यहाँ तक कि यदि आपको किसी उत्पाद में निवेश भी करना है, ये सारी खिड़कियाँ अब Money9 के सुपर ऐप पर खुल रही हैं धीमे धीमे। और जिस सुपर ऐप की व्यवस्था पर हम लोग इतने समय से काम कर रहे थे वो अपने पूरे स्वरूप में आपके सामने निकल कर सामने आ रहा है, जहां आपको लाइव सूचनाओं से लेकर लाइव एक्सपर्ट से लेकर अपने हिसाब से अपना उत्पाद चुनकर निवेश करने तक की सुविधा मिलेगी। हम Money9 के सुपर ऐप के बारे में आपको नई नई जानकारियां लगातार देते रहेंगे अपने अलग कार्यक्रमों में, मैं क्योंकि सुपर ऐप है तो उसके बहुत सारे फंक्शंस हैं जो आपके लिए उपयोगी हैं, हम आपको बताते रहेंगे। Money9 का ऐप डाउनलोड करिए और हमें बताइए कि और भी कौन सी ऐसी सुविधाएँ या सेवाएँ हैं जिन्हें हम उस पर आपको उपलब्ध करा सकते हैं, जिससे कि आपको आर्थिक रूप से अपने फैसले लेने में सुविधा मिल सके।
आगे बढ़ते हैं सर, कोई किताब या वेब सीरीज?
आप लोगों ने, मैं बहुत सारे लोगों ने शायद पिछले साल ओपेनहाइमर फिल्म देखी होगी। ओपेनहाइमर को ऑस्कर मिला। हाल फिलहाल के वर्षों की में सबसे अधिक विवादित विषय पर बनने वाली एक महत्वपूर्ण फिल्म थी, जिसे, जिसको, जिसके बारे में हमने अपने, अपने किसी कार्यक्रम में जिक्र भी किया था। और अगर आपने नेट ओपेनहाइमर नहीं देखी है तो उसे भी आप देख सकते हैं। लेकिन उसके साथ नेटफ्लिक्स के ऊपर एक नई सीरीज़ आई है, बेहद महत्वपूर्ण और उल्लेखनीय सीरीज़ है, टर्निंग पॉइंट इसका नाम है। Turning point the bomb and cold war. ये युद्ध के दौरान, शीत युद्ध, अमेरिका और, और रूस के शीत युद्ध के दौरान ये डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ बताती, बताती है कि कैसे पूरी दुनिया में बम की और युद्धों की और परमाणु हथियारों की होड़ शुरू हुई और कैसे, कैसे पूरी दुनिया के अलग-अलग देशों ने रणनीतियाँ बनाकर अपने यहाँ न्यूक्लियर हथियार बनाए। पहली बार अपने तरीके की सीरीज़ है जो कोल्ड वार के, के सबसे रहस्यमय हिस्से या सबसे रहस्यमय दौर के बारे में हमें नई-नई जानकारियाँ लेकर आती है। करीब करीब नब्बे, करीब करीब नौ पार्ट की सीरीज़ है ये, नौ हिस्सों का की, की श्रृंखला है और इसे आप करीब से देखकर ही जान पाएंगे कि न्यूक्लियर हथियार की दौड़ आखिर शुरू कौन हुई, उसके नायक और खलनायक कौन थे। ओपेनहाइमर फिल्म से अलग, ओपेनहाइमर में काफ़ी सारे तथ्य हैं, लेकिन उससे और ज़्यादा बड़े और गहरे और विस्तृत तथ्यों के साथ बमों की होड़ के बारे में ये आ, हम सीरीज़ देखने लायक है, यदि आप दुनिया में के इस हिस्से में या न्यूक्लियर इतिहास में रुचि रखते हैं तो।
तो ये था हमारा आज का सुपर पैक Economicom। अगले हफ्ते फिर आएंगे नई चर्चा के साथ, नए विषय के साथ, नई किताब, वेब सीरीज के साथ, आपके सवालों के साथ। अपने सवाल सुझाव हमको भेजिए, हम अगले प्रोग्राम में इनको शामिल करेंगे। फिलहाल दीजिए इजाज़त, आप बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार।